हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल HINDI GYAN में। मैं हूं हेम कुमार गहतोड़ी। मित्रों, आज हम बात कर रहे हैं रीतिकाल की, रीतिकाल की नामकरण और रीतिकाल का वर्गीकरण। देखिए, रीतिकाल का नामकरण और रीतिकाल का वर्गीकरण दोनों ही बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं। आज हम पहले नामकरण पर बात कर लेते हैं और उसके बाद हम बात करेंगे, विस्तृत चर्चा करेंगे वर्गीकरण पर। तो देखते हैं। देखिए, रीतिकाल का जो नामकरण है वह अलग-अलग विद्वानों ने उसे अलग-अलग नाम दिया। जैसा कि हम देख रहे हैं कि 1700 से 1900 तक, संवत 1700 से संवत 1900 तक, मतलब 1643 से 1843 तक, 43 है ये, आई थिंक क्लियर नहीं हुआ है, 1643 से सिक्स एटीन फोर्टी थ्री ईस्वी तक यह रीतिकाल की समय सीमा मानी जाती है। देखिए, भक्ति मध्यकाल को दो भागों में बांटा गया था, पूर्व मध्यकाल और उत्तर मध्यकाल। देखिए, जब हम हिंदी साहित्य के विभाजन की बात करते हैं तो हिंदी साहित्य को आदिकाल, मध्यकाल और आधुनिक काल में बांटा गया और मध्यकाल को दो भागों में बांटा गया, पूर्व मध्यकाल और उत्तर मध्यकाल। पूर्व मध्यकाल को भक्तिकाल कहा गया और उत्तर मध्यकाल को रीतिकाल कहा गया। देखिए, बहुत ज़्यादा जब शॉर्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसमें पूछा जाता है ये सब कुछ कि उत्तर मध्यकाल किसे कहते हैं, तो रीतिकाल को उत्तर मध्यकाल कहते हैं, या रीतिकाल को उत्तर मध्यकाल या उत्तर मध्यकाल को रीतिकाल कहते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि पूर्व मध्यकाल को भक्तिकाल और उत्तर मध्यकाल को रीतिकाल कहा गया है। अब हम बात करते हैं रीतिकाल को नामकरण क्या-क्या किया गया, रीतिकाल का नाम क्या-क्या किया, क्या-क्या रखा गया। आप लोग इसमें देख भी सकते हैं, बहुत कुछ इसमें दिया गया है, आप लोग इसे नोट कर सकते हैं। रीतिकाल के जो नाम दिए गए वह दिए गए मिश्र बंधु थे, मिश्र बंधु ने अलंकृत काल नाम दिया, तीन ही नाम दिए गए हैं इसके लिए। मिश्र बंधु ने इसे अलंकृत काल नाम दिया। विश्वनाथ प्रसाद जो थे, विश्वनाथ प्रसाद मिश्र उनका पूरा नाम है, उन्होंने इसे श्रृंगार काल नाम दिया। और तीसरे हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण माने जाते हैं, उनका लिखा हुआ इतिहास आज भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है और उन पर ही आधारित है, उन पर ही उनको आधार मान के और जो बड़े लेखक थे उन्होंने भी रचनाएं की हैं। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने रीतिकाल नाम दिया है। तो इन्होंने अपने अपने अलग अलग तर्क दिए हैं। मैंने नीचे लिखा हुआ है कि जो मिश्र बंधु हैं उन्होंने इसे अलंकृत काल नाम क्यों दिया, विश्वनाथ प्रसाद मिश्र हैं उन्होंने इसे श्रृंगार काल नाम क्यों दिया, और आचार्य रामचंद्र शुक्ल जो हैं उन्होंने इन्हें रीतिकाल नाम क्यों दिया। आगे देखते हैं हम।
कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने इसे रीतिकाल नाम क्यों दिया। देखिए आगे आपके आगे लिखा हुआ है कि श्रृंगार काल कहे जाने के पक्ष में यह तर्क दिया गया कि इस काल के कवियों की व्या जो व्यापक प्रवृत्ति थी वह श्रृंगार वर्णन की थी। आप जानते हैं कि रीतिकाल के जो भी कवि हैं उनकी जो प्रवृत्ति रही है वह श्रृंगार वर्णन की रही है। उन्होंने अपने काव्य में श्रृंगार का वर्णन किया है, इसलिए इसे श्रृंगार काल कहने के पक्ष में थे विश्वनाथ प्रसाद मिश्र। लेकिन आचार्य रामचंद्र शुक्ल इसे रीतिकाल कहते हैं। श्रृंगार काल कहने से रीतिकाल की जो संपूर्ण कविता है उसका बोध नहीं हो पाता है, इसलिए इसे श्रृंगार काल कहना इतना अधिक ठीक नहीं है। तो अब हम देखते हैं कि इसका नाम आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने इसे रीतिकाल क्यों कहा। देखिए, रीति निरूपण की जो प्रवृत्ति थी उसी वजह से इसे रीतिकाल कहा गया। हम देख लेते हैं यहाँ पर रीतिकाल में रीति शब्द का जो प्रयोग है वह काव्यांग निरूपण के अर्थ में हुआ है। ऐसे ग्रंथ जिनके काव्यांगों के लक्षण और उदाहरण दिए जाते हैं। देखो ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ये ज़्यादा महत्वपूर्ण है, इसलिए मैं इसे थोड़ा सा समझा दे रहा हूँ। रीति शब्द का जो प्रयोग है वह काव्यांग निरूपण के अर्थ में हुआ, अर्थात काव्य के अंगों का निरूपण उसमें हुआ है। ऐसे ग्रंथ जिनके काव्यांगों के लक्षण और उदाहरण दिए जाते हैं, ऐसे ग्रंथ जिनके काव्य के अंगों के, देखो काव्य है, काव्य के अंगों के लक्षण दिए जाते हैं, किसी के भी लक्षण, जैसे आप जानते हैं कि जब हम कविता की बात कर रहे हैं पहले हम उनके लक्षणों की बात करते हैं, फिर उदाहरण देते हैं। जैसे आप किसी के लक्षण बताते हैं पहले कि ये ये लक्षण है उसके, ये ये नियम है उसके, फिर उसका एक उदाहरण देते हैं, देखो ये है, जैसे कि हमें सच बोलना चाहिए और उसके ये ये नियम हैं, और उसके बाद हम उदाहरण दे देते हैं कि सांच बराबर तप नहीं, फलाना फलाना, ठीक है, वैसे ही यह भी है। तो रीति ग्रंथ कहे जाते हैं। ऐसे ग्रंथ जिनमें काव्यांगों के लक्षण और उदाहरण दिए जाते हैं वह रीति ग्रंथ कहलाते हैं। तो अब हम देखते हैं कि उन्हें रीति ग्रंथ कहे जाते हैं, ठीक है, तो इन्हें रीतिकाल नाम क्यों दिया। रीतिकाल के अधिकांश जो कवि थे वह रीति निरूपण करते हुए लक्षण ग्रंथ उन्होंने लिखे हैं, अतः इस काल की जो प्रधान प्रवृत्ति है वह रीति निरूपण को माना जा सकता है। देखिए, रीतिकाल के अधिकांश जो कवि हैं वह रीति निरूपण का काम कर रहे थे, अर्थात पहले वह लक्षणों को ध्यान में रख रहे थे और फिर उदाहरणों को ध्यान में रख रहे थे, या फिर लक्षण और उदाहरणों को अपने ध्यान में रख रहे थे और उन पर आधारित रचनाएं कर रहे थे। आचार्य शुक्ल ने कालों के नामकरण प्रधान प्रवृत्ति के आधार पर किए हैं। जो काल मतलब समय का जो नामकरण किया है, जो उत्तर मध्यकाल है उसका जो नामकरण किया है या रीतिकाल का जो नामकरण किया है उसकी प्रधान प्रवृत्ति को आधार माना है। प्रवृत्ति समझते हैं आप सब, आपकी प्रवृत्ति कैसी है, वैसे ही इस समय की जो प्रवृत्ति कैसी थी, इस समय के कवियों की प्रवृत्ति कैसी थी, उसी को आधार मान के इन्होंने इसका नामकरण किया है। अतः रीति की प्रधानता के कारण इस काल का नामकरण इन्होंने रीतिकाल किया है। देखिए, रीति से उनका तात्पर्य किस किस से है, देखिए ये मैं इसलिए आप लोगों को समझा रहा हूँ कि यह महत्वपूर्ण है, यह बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, एग्जाम में पूछा जाता है। रीति से उनका तात्पर्य पद्धति से है, जैसे कोई विशेष पद्धति होती है, जैसे कोई विशेष शैली है, और काव्यांग निरूपण से है। रीति से उनका तात्पर्य पद्धति से है, शैली से है और काव्यांग निरूपण से है, काव्य के अंगों का निरूपण। शैली एक जो शैली बनी रहती है, एक पद्धति एक पद्धति से है। तो रीतिकाल का अब प्रारंभ की बात करते हैं कि रीतिकाल का जो प्रारंभ है वह है चिंतामणि जो आपके कवि हैं, उनकी रचना रसविलास और मतिराम की रसराज से मानी जा सकती है। यद्यपि उनकी रचना सोलह सौ तैंतीस वन सिक्स थ्री थ्री ईस्वी की है। तथा रीतिकाल के अंतिम कवि जो हैं वह ग्वाल कवि हैं। देखिए, जो प्रथम कवि हैं उन्हें चिंतामणि के रसविलास और मतिराम के रसराज से माना जाता है। देखो, किसी की हम रचना को आज ये नहीं कह सकते या फिर किसी समय को हम ये नहीं कह सकते कि ये समय इसी समय से ही प्रारंभ हुआ होगा, रीतिकाल इतने उस दिन से प्रारंभ हुआ होगा, भक्तिकाल उस दिन से प्रारंभ हुआ होगा, ऐसा नहीं कह सकते, क्योंकि एक किसी भी काल के लिए हम एक समय सीमा तय नहीं कर सकते। मान लिया अगर आज कहा जाए कि सारे जो लोग हैं वह आज से इंग्लिश में बात करना शुरू कर दें तो कम से कम दस साल तो लग जाएंगे, नहीं तो पाँच साल दो साल तो लग जाएंगे कम से कम। तो हम लोग फिक्स डेट नहीं कह सकते कि आज से सब लोग इंग्लिश बात कर रहे हैं। वैसे ही किसी काल का है, हम किसी काल का नामकरण किसी दिन खास दिन से नहीं कर सकते, लगभग ऊपर नीचे थोड़ा बहुत हो सकता है, ऐसा लेखकों में भी आपको देखने को मिलेगा। तो कहते हैं कि रीतिकाल का जो प्रारंभ है सोलह सौ तैंतीस ईस्वी से लगभग ये मान रहे हैं। वैसे ऊपर आपने देखा होगा सोलह सौ तैंतालीस ईस्वी से रीतिकाल माना गया है, लेकिन जो इनकी रचनाएं हैं चिंतामणि का रसविलास और मतिराम का रसराज है, वहाँ से रीतिकाल का प्रारंभ मान लिया गया है और उनकी रचना सोलह सौ तैंतीस ईस्वी की है। हालांकि नामकरण इसका हाँ, हमने ऊपर समय सीमा सोलह सौ तैंतालीस पढ़ी थी, तैंतालीस पढ़ी थी, लेकिन यहाँ पर कहते हैं कि सोलह सौ वन सिक्स थ्री थ्री सोलह सौ तैंतीस ईस्वी में यह रचनाएँ आ गई थी, अर्थात इधर से ही प्रारंभ हो गया था। तो रीतिकाल के जो अंतिम कवि हैं वह ग्वाल कवि हैं और उनकी जो रचना है रसरंग वह अठारह सौ तिरपन ईस्वी है। लेकिन हमने ऊपर पढ़ा था कि इनकी जो रचना जो समय सीमा है वह अठारह सौ इसलिए यह निश्चित नहीं है। तो नीचे लिखा भी है कि निष्कर्ष यह है कि किसी काल का प्रारंभ एक निश्चित तिथि से मानकर एक निश्चित तिथि पर उसे समाप्त मान लेना पूर्णतः तर्कसंगत नहीं है। अर्थात ऐसा नहीं हो सकता है कि हम किसी को एक निश्चित तिथि से मान लें कि इस तिथि से यह प्रारंभ हुआ था और इस तिथि में यह खत्म होगा या इसका अंत होगा, ऐसा संभव नहीं है, ऐसा नहीं हो सकता है, ऐसा मानना है लेखक का। तो आगे हम देखते हैं रीतिकाल के वर्गीकरण को देखने की कोशिश करते हैं कि रीतिकाल को कैसे कैसे वर्गीकृत किया गया है, यह हम देखने की कोशिश कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए रीतिकाल का वर्गीकरण, रीतिकाल का वर्गीकरण रीति को आधार बनाकर, रीति का मतलब अभी आपको पता चल गया है, रीति का मतलब किसी पद्धति से है, किसी शैली से है और काव्यांग निरूपण से है। तो जो रीतिकाल है, रीतिकाल का वर्गीकरण रीति को आधार बनाकर इस प्रकार किया गया है। यह जो अब हम बता रहे हैं यह बहुत ही महत्वपूर्ण है एग्जाम की दृष्टि से, चाहे वह कॉलेज के एग्जाम हो, चाहे वह नेट यूजीसी के एग्जाम हो, उसके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। और मुझे लगता है कि विद्यार्थी जो ग्रेजुएशन की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बहुत बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, शायद यह क्वेश्चन आ भी सकता है। तो रीतिकाल का वर्गीकरण रीति को आधार मान के किया है और तीन प्रकार के हैं, रीतिबद्ध, रीतिमुक्त और रीतिसिद्ध। अब हम जानना चाहेंगे कि रीतिबद्ध क्या है, रीतिमुक्त क्या है और रीतिसिद्ध क्या है। तो देखेंगे, सबसे पहले हम देखते हैं रीतिबद्ध को। रीतिबद्ध इस वर्ग में वे कवि आते हैं जो रीति के बंधन में बंधे हुए हैं, जो नियमों में बंधे हुए हैं। कौन से नियमों में? रीति के। रीति का मतलब पद्धति, शैली, काव्यांग निरूपण, जो पुरानी परंपराएं हैं, जो पुराने नियम हैं, उन पर बंधे हुए हैं, अर्थात जिन्होंने रीति ग्रंथों की रचना की। रीति ग्रंथ कौन है? जिन्होंने पद्धति, शैली और काव्यांग निरूपण को अपनाया है और जिन्होंने लक्षण और उदाहरणों पर ध्यान दिया है, ऐसे कवि हैं। अपने ऊपर पढ़ा था कि ऐसे ग्रंथ जिनमें काव्यांगों के लक्षण और उदाहरण दिए जाते हैं वह रीति ग्रंथ कहलाते हैं। काव्यांगों के लक्षण और उदाहरण दिए जाते हैं, तो कहता है कि अर्थात उन्होंने रीति ग्रंथों की रचना की। लक्षण ग्रंथ लिखने वाले इन कवियों में प्रमुख हैं चिंतामणि, मतिराम देव, जसवंत सिंह, कुलपति मिश्र, मंडन, सुरति मिश्र, सोमनाथ, भिखारीदास, दूल्ह, रघुनाथ, रसिक गोविंद, प्रताप सिंह ग्वाल आदि। तो यह हैं महत्वपूर्ण कवि रीतिबद्ध के। अब हम देखते हैं रीति मुक्त में कौन कौन से कवि आते हैं और रीति मुक्त के कवि कौन कौन से हैं। तो रीति मुक्त में क्या है? रीति मतलब आपको पता चल गया नियम, रीति का मतलब हो गया पद्धति, रीति का मतलब शैली, रीति का मतलब काव्यांग निरूपण। और रीति में ऐसे ग्रंथ जिनमें काव्यांगों के लक्षण और उदाहरण दिए जाते हैं उन्हें रीति ग्रंथ कहते हैं। तो अब हम देखते हैं रीति मुक्त को। इस वर्ग में वे कवि आते हैं जो रीति के बंधन से पूर्णतः मुक्त हैं, जो किसी पद्धति, शैली और काव्यांग निरूपण से मुक्त हैं। तो इसमें अर्थात ये हो गया कि इन्होंने जो काव्यांग निरूपण करने वाले जो ग्रंथ हैं उनके लक्षण ग्रंथों की रचना नहीं की और हृदय की स्वतंत्र वृत्तियों के आधार पर काव्य रचना की। हम बात कर रहे हैं रीतिकाल की। रीतिकाल में तीन प्रकार के कवि हैं, रीति सिद्ध कवि, रीति मुक्त कवि, रीति बद्ध कवि। तो हमने रीति बद्ध कवि के बारे में पढ़ लिया है। रीतिबद्ध ऐसे कवि हैं जो रीति के नियमों को मानते हैं, जो रीति ग्रंथों की रचना करते हैं, जो रीति के बंधन में बंधे हुए हैं। रीति मुक्त में ऐसे हैं जो किसी नियम बंधन में बंधे हुए नहीं हैं, वह स्वतंत्र होकर स्वतंत्र वृत्तियों पर, वृत्तियों के आधार पर अपनी काव्य रचना करते हैं, वह रीति मुक्त कवि हैं। उनमें है घनानंद, बोधा, आलम ठाकुर। इन चार लोगों का नाम बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अगर शॉर्ट आंसर कभी भी आते हैं, एक एक नंबर के क्वेश्चन कहीं पर आ रहे हैं, तो वहाँ पर ज़्यादातर ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि घनानंद, बोधा, आलम ठाकुर कौन से कौन से कवि हैं, कैसे कवि हैं। अगर शॉर्ट आंसर में आ रहे हैं तो रीति मुक्त कवि किसे कहते हैं, उदाहरण दीजिए, ऐसा भी आ सकता है। और वैसे ही सेम टू सेम रीतिबद्ध के लिए भी है। अब हम बात करते हैं रीति सिद्ध कवि। रीति सिद्ध कवि क्या है? रीति सिद्ध, देखिए मैं आपको एक आसान तरीका बता रहा हूँ। रीति का मतलब नियम मान लीजिए, ऐसे मान लीजिए, ठीक है, आपको समझाने के लिए कहा जा रहा है। रीति बद्ध में ऐसे कवि जिन्होंने नियमों का पालन किया, जिन्होंने लक्षण ग्रंथ लिखे, जिन्होंने उदाहरण लिखे, वह रीतिबद्ध कवि हो गए। रीतिमुक्त कवि ऐसे हो गए जिन्होंने नियमों का पालन नहीं किया, जिन्होंने लक्षण और उदाहरण नहीं लिखे, वह रीतिमुक्त कवि हो गए। और अब तीसरे हैं रीति सिद्ध कवि। अब रीति सिद्ध, सिद्ध मतलब आप समझते हैं जो सिद्ध हस्त हो, जिसको सब कुछ आता हो, वह रीति, वह सिद्ध कहलाते हैं जैसे ना। तो वैसे ही यहाँ पर रीति सिद्ध में देखेंगे तीसरे वर्ग में वे कवि आते हैं जिन्होंने रीति ग्रंथ नहीं लिखे, ठीक है, रीति ग्रंथ नहीं लिखे, किंतु रीति की उन्हें भली भांति जानकारी थी, उन्हें नियमों की सब कुछ उन्हें जानकारी थी, कैसे क्या करना है, कैसे लिखना है, कैसे करना चाहिए, कैसे लक्षण ग्रंथ कैसे होते हैं, उनके नियम क्या क्या होते हैं, यह सब रीति सिद्ध कवियों को मालूम थे। वे रीति में पारंगत थे। उन्होंने इस जानकारी का पूरा पूरा उपयोग अपने काव्य ग्रंथ में किया। जैसे उन्हें लक्षणों के बारे में भी पता था, उदाहरण के बारे में भी पता था, नियम के बारे में भी पता था, लेकिन उन्होंने उसका उपयोग अपने काव्य में तो किया, लेकिन ऐसा नहीं किया कि पहले लक्षण लिखे फिर उदाहरण लिखे, ऐसा उन्होंने नहीं किया। इस वर्ग के जो प्रतिनिधि कवि हैं वह बिहारी हैं और उनके एकमात्र ग्रंथ उनका है, आप सब जानते हैं, बिहारी सतसई। बिहारी सतसई में रीति की जानकारी का पूरा पूरा उपयोग कवि ने किया है। अनेक प्रकार की नायिकाओं का उसमें समावेश है तथा विशिष्ट अलंकारों की कसौटी पर भी उनके अनेक दोहे खरे उतरते हैं। देखिए, जब तक किसी पाठक को रीति की जानकारी नहीं होगी, आप सब जानते हैं, जब तक किसी को रीति की जानकारी नहीं होगी तो वो रीतिकाल के बारे में नहीं जान सकता है और तब तक वह बिहारी सतसई के अनेक दोहों का अर्थ हृदयंगम नहीं कर सकता है। अर्थात जब तक किसी को जानकारी नहीं होगी इसके बारे में, रीति के बारे में, तब तक वह बिहारी को पढ़ना उसके लिए आसान नहीं होगा, हृदयंगम नहीं कर सकता, अर्थात वह नहीं समझ सकता है, यह लेखक कहना चाह रहा है। तो आप लोग देख लेंगे, यह तीन मैंने आपको बता दिए, रीतिबद्ध, रीतिमुक्त, रीतिसिद्ध। देखिए कभी कभी ऐसा आ जाता है, लॉन्ग आंसर आ जाता है, रीतिकाल का वर्गीकरण करिए, और कभी कभी आ जाता है कि रीतिबद्ध किसे कहते हैं, रीतिमुक्त किसे कहते हैं और रीति सिद्ध किसे कहते हैं। यह बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न था जिसकी जानकारी मैंने आपको दे दी है। आप लोग इसे देख लेंगे, पढ़ लेंगे, अगर आप चाहें तो इसे नोट कर लेंगे। अगर अच्छा लगा वीडियो तो लाइक ज़रूर कर देना और सब्सक्राइब करें और औरों को भी भेजें जिससे औरों को भी फायदा हो। अगर आप कोई और टॉपिक पे चाहते हैं तो आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख दें, तो मैं आप लोगों को वीडियो बना के तैयार कर दूँगा। धन्यवाद।